नमस्कार स्टूडेंट्स, कक्षा 11th विषय हिंदी अनिवार्य अर्धवार्षिक परीक्षा 2023 का ये मॉडल प्रश्न पत्र आपके सामने लेकर के आया हूँ, जिसके अंदर आपके हिंदी अनिवार्य के जो पेपर होने वाला है उससे संबंधित जो आपका पैटर्न क्या रहेगा और 70 मार्क्स का आपके ये पेपर होगा, यानी 70 नंबर में से आपके ये पेपर होने वाला और आपको समय मिलेगा वो मिलेगा सवा तीन घंटे का। ठीक है, तो कक्षा ग्यारह के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण मॉडल प्रश्न पत्र है। इसके अंदर आपको क्या करना है वो मैं बताऊंगा और इस पेपर को आप पूरा जरूर देख लें और अपने दोस्तों तक शेयर भी करें। परीक्षार्थी सर्वप्रथम अपने प्रश्न पत्र पर नामांक अनिवार्यता लिखें। आपके यहाँ पर नामांक का कोष्टक बना हुआ आएगा, उसके अंदर आपको अपने नामांक यानी रोल नंबर लिखने हैं। सभी प्रश्न हल करने अनिवार्य है। प्रत्येक प्रश्न का अंक भार उसके सामने अंकित है, यानी प्रत्येक प्रश्न कितने नंबर का वो सामने लिखा हुआ होगा। तो ये काम आपको सर्वप्रथम यानी सबसे पहले करना है। अभी तक यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो जरूर कर लें, क्योंकि आपको यहाँ पर वार्षिक परीक्षा के भी मॉडल प्रश्न पत्र हल करवाए जाएंगे। यहाँ पर आपके पहला सवाल है, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर ये जो गद्यांश है वो आपको पढ़ना है और उसके बाद में यहाँ पर प्रश्नों के उत्तर देने हैं। यहाँ पर तीन क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। यहाँ पर आपसे एक गद्यांश में पाँच से छः क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। इसके बाद अथवा में भी एक गद्यांश आया है, इसको भी आप पढ़ सकते हैं और उसमें से जो आपको ठीक लगे उसको करना है। यहाँ पर तीन क्वेश्चन इसके भी पूछे हैं। दूसरा पूछा है, किसी एक विषय पर आपको निबंध लिखना है। शब्द सीमा है वो 350 शब्द है, यानी कम से कम आपको 30-35 लाइन यानी दो पेज भरने हैं। पाँच से छः नंबर का आपके क्वेश्चन आएगा। आधुनिक युग में मोबाइल का फोन का महत्व, बाल श्रम एवं सामाजिक कलंक, कंप्यूटर की उपयोगिता या पर्यावरण संरक्षण, कोई भी एक में आपको निबंध लिखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन आपका आएगा, सचिव शिक्षा विभाग राजस्थान जयपुर की ओर से आयुक्त स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग को एक अर्धशासकीय पत्र लिखना है या निदेशक माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की ओर से कार्यालय उप पत्र प्रधानाचार्य राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय जयपुर को लिखना है, जिसमें राष्ट्रीय छात्रवृत्ति हेतु चयनित दो बालकों को पुरस्कार की राशि का उल्लेख करना है। तो यहाँ पर आपको अथवा में दिया गया कोई भी दोनों में से एक आपको करना है। पांच नंबर का आपके ये क्वेश्चन आने वाला है। अगला है चौथा क्वेश्चन आपके, अच्छे समाचार के प्रमुख तत्व कौन कौन से हैं और समाचार लेखन के प्रमुख प्रकार कौन कौन से हैं और फीचर की प्रमुख विशेषता क्या है। यहाँ पर आपके ये क्वेश्चन यहाँ एक एक नंबर का दे रखा है, आपके दो दो नंबर के भी ये क्वेश्चन आ सकते हैं। तो यहाँ पर इसलिए आप इनको तैयार कर लें। पांचवा क्वेश्चन है सप्रसंग व्याख्या करना है। यहाँ पर आपको प्रसंग भी साथ में लिखना है कि कौन से पाठ से लिया गया, उसका लेखक कौन है और उसकी व्याख्या भी करनी है। इसमें से दोनों में से कोई भी एक अथवा में आया हुआ है, आपको जो अच्छा लगे वो आपको करना है। उसके बाद में छठा क्वेश्चन यहाँ है, नीचे लिखे एक पद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर देने। यहाँ पर आपको ये पद्यांश पढ़ना है, ये भी अथवा में होगा और इसको पढ़ करके आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं। यहाँ पर ये पद्यांश है पूरा, मैं आपको धीरे धीरे दिखा रहा हूँ, आराम से देख लीजिए। और ये क्वेश्चन पूछे गए हैं।
जिनमें आपको आंसर देना है, अथवा वो नहीं आए तो ये नीचे वाला पद्यांश है, इसको पढ़ लीजिए और इसके आधार पर ये पूछे गए क्वेश्चन का आप जवाब दे सकते हैं। अगला है निम्न प्रश्नों का उत्तर आपको देना है। मनु भंडारी का जन्म कब हुआ था? ये आपके एक कवयित्री है जिसका नाम है, पाठ में आपके आया हुआ है। कौन सा आंसर सही होगा वो आपको करना है। पथिक है एक क्या, महाकाव्य, खंड काव्य, चंपू काव्य, इनमें से कोई नहीं है, वो लिखना है। कबीर की रचनाओं का संकलन किसने किया था? खाली जगह भरनी है। मियां नसरुद्दीन पाठ की लेखिका का नाम क्या, वो लिखना है। पटकथा किसे कहते हैं? अप्पू कौन थे? कबीर की रचनाएं जिसमें किसमें संकलित है, उसका संकलन का नाम लिखना है। मीरा की भक्ति किस भाव की है, यहाँ आपको लिखना है। बाल मुकुंद गुप्त की किन्हीं दो कृतियों के नाम आपको लिखने हैं और कबीर की भाषा कौन सी थी। तो ये आपके क्वेश्चन छोटे छोटे आने वाले हैं। उसके बाद है लघुत्तरात्मक क्वेश्चन, कुछ बड़े क्वेश्चन भी आपके आएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन कौन से आए हैं। वारिद माला का अर्थ क्या है, कवि ने इसको किस रूप में प्रस्तुत किया है, दो नंबर का क्वेश्चन पूछा। कवि ने किसान की पीड़ा के लिए किसे जिम्मेदार बताया। कोई की सफलता यानी सजलता उत्सव का अवसर किस प्रकार बन जाती है। पथिक का मन कहाँ विच-, विचरना चाहता है। सुमित्रा नंदन पंत और प्रेमचंद का परिचय। यहाँ पर ये आपके पांच क्वेश्चन पूछे हैं। अब है निबंधात्मक प्रश्न, कोई तीन आपको करना है। यहाँ पर देखिए इनमें अथवा में दिया हुआ है, कोई भी दोनों में से एक, दोनों में से एक करता रहना, ठीक है। ये कीजिए या ये नहीं आए तो ये कीजिए, ये कीजिए नमक का दरोगा नहीं आए तो ये मियाँ नसरुद्दीन वाला कीजिए। पथिक कविता में वर्णित प्रकृति का सौंदर्य वर्णन या मीरा की कृष्ण के प्रति भक्ति, कोई भी तीन आपको करने हैं। तो इस तरह से ये था आपके अर्धवार्षिक परीक्षा का मॉडल प्रश्न पत्र। तो जरूर इसमें से आपके बहुत सारे क्वेश्चंस हैं वो अनिवार्य हिंदी क्लास इलेवेंथ में आने वाले हैं। तो ज़रूर आप चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों तक वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम। हम आपके लिए ऐसे ही बेस्ट मॉडल प्रश्न पत्र लेकर आते रहेंगे।